हेलो फ्रेंड स्वागय थे आपका मेरे चैनल पर आज मैं फिर से आपके लिए एक नए और टेस्टी रेसिपी लेके आए हूँ मैं आज आपके लिए आईस क्रीम की रेसिपी लेके आए हूँ जिसमें हम ना तो कंडेंस्ट मिल के यूज करेंगे और ना ही कोई क्रीम यूज करेंगे ना ही हम इसमें किसी मशीन का यूज करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और गर्मियों का ये season है तो आइस क्रीम तो बनता है तो चलिए हम बनाएंगे दो कलनवे वेनिला आइस क्रीम घर पे वो भी बहुत ही असानी से मेरे बताईवे तरीके से चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैंने एक पैन को गैस पे डाल दिया ह अब हम इसमें डालेंगे 1 लीटर फुल क्रीम यानि फुल फैट क्रीम बाला मिल्क जो मार्केट में आपको बहुत असानी से अबलेबल हो जाएगा तो ये फुल क्रीम दूद मैंने एक लीटर यूज किया है अब दूद जब हमारा गरम हो जाए तो इसमें हम डालेंगे 1 फॉर्थ कप पाउडर मिल्क और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स हमें कम से कम दूद को 20 से 25 मिनट तक उबालना है जिससे ये गाड़ा भी हो जाए अब हम इसमें डाल देंगे 1 फॉर्थ कप चीनी और फ्रेंड्स इतना कुछ डालने के बाद हम दूद को कम से कम 20 से 25 मिनट तक उबालेंगे जिससे ये बहुत अच्छे से खाह रोगवा निकालते वें हम इसे घाठा करेंगे जब तक भो गढ़़ा ओ रहा है तब तक हम यहां अलग त्यारी करेंगे। उसमें मैंने दो चमबच कॉनफ्लोर ले लिया है उसमें हम थोड़ा सा दूद्र डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें कोई लंस नहीं होना चाहिए इस बात का आपको ध्यान रखना है तो मैंने मिक्स कर लिया और आप देख सकते हैं दूद्र बहुत हद तक मेरा गाढ़ा हो गया है, मैंने 20-25 मिनिट तक इसे लो फ्लेम पे उबाला था, अब हम इसमें जो कॉन फ्लोर मैंने घोल के रखाता है, उसे हम धीरे-धीरे करके डाल देंगे, ताकि इसमें कोई लम्स न पड़े, इस बात का ध्यान रखना है, इसलिए थूरत तेजी से आप इसे हिला ले, और जब तक दूद आपका गाढ़ा न होना लगे, तब तक आप इसे लगातार चलाते रहें, और आप देख सकते हैं, हमारा दूद आप गाढ़ा होने लगा है, और साइट साइट की सारी मलाई भी निकाल दे, और यह आपका दूद आपको गाढ़ा सा दिख रह होगा और अब हम किसी अलग बावल में निकाल के से ठंडा कर लेंगे जब यह ठंडा हो जाए पुरी तरीके से तब हम इसे मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के लिए आपको जो भी सूटेबल लगे आप वो ले सकते हैं मैंने विक्सर का यूज किया है अब हम इसमें डाल देंगे वेलीला एसेंस एक छोटा चम्मच डालके अब हम इसे जल्द जल्दी मिक्स करेंगे ताकि यह पुरा लाइट हो जाए और इसे जमाना है उसमें इसे ट्रांसपर कर दें तो मैंने इसे ट्रांसपर कर दिया है अब हम बंद करके फ्रीजर में इसे एक घंटे के लिए रख देंगे एक घंटा हो गया है अब मैंने फ्रीजर से इसे निकाल लिया है अब फिर से हम इसे बावल में ट्रांसपर करेंगे और अब हम फिर से इसे मिक्स करेंगे, फिर पहले की तरह ही इसे लाइट करना है हमें, अच्छे से मिक्स हो जा रहेगा, अगर आप से जल जली मिक्स करेंगे, आप देख सकते मैं किस तरीके से कर रही हूँ, अब यह मिक्स हो गया है, तो अब हम क्या करेंगे, कि इसे आधा अधा बाट लेंगे क्योंकि हमें से दो कलर में बनाना है आप चाहे तो एक ही कलर में बनाए मैंने इसे दो कलर में बनाया ताकि बहुत सुंदर लगे मैंने पिंक कलर यूज किया है फूट कलर है मेरा पिंक फूट कलर मैंने एक छोटा चमस डाला आप देख सकते हैं कितना अ सकते हैं किस तरीके से मैं डाला थोड़ा उपर से डाला आप देखिए ध्यान से कि मैं किस तरीके से डाल रहे हैं ताकि यह पूरा कलर पिंखी ना हो जाए इसलिए थोड़ा घुमा घुमा के नंबर एट की तरह अगर आप लिखके डालेंगे तब यह बहुत अच्छे से यह हो जाएगा आप सकते हैं आप को इससे अ उसमें नंबर एट लिखने की कोशिश करनी है और इसी तरह की दोनों कलर को बारी बारे डालें और नंबर्डा लिखने की कोशिश करें इससे आपको बहुत ही अच्छा कलर आप देखेंगा, आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके का बनाया है, आज तरीम उसमें दोनों कलर कितना मिक्स होके आया है, कितना अच्छा आदा, अगर पूरा पिंक नहीं चाहते हैं, तो आपको इसी तरीके से बारी-बारी से आपको बहुत ही अच्छे से यह हो जाएगा आप इसे एक बाद जरूर बनाएं दो कलर में यह बहुत ही सुंदर भी दिखता है आज सर्फ करने में भी आपको बहुत अच्छा लगेगा बच्चे अभी घर पे हैं गर्मिया भी चल रही है तो आपको इन्हें बनाके उन्हें दे सकते हैं तो मैंने आप सारा ही यूज कर लिया है आप देख सकते हैं हमारा दो कलर में वेनिला अैस्त्रीम बनके तयार होगा तो Phillips अब हमारा हो गया है तो अब हम क्या करेंगे इसे बंद करके रात भर के लिए या पिर जप तक आछे से जम ना जाए तब तक के लिए हम इसे फ्रिजर में रखके छोड़ देंगे और इसे यह रात भर में ही अच्छे से जम के त्यार हो जाएग़े तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना अच्छा से जम गया है कोई मिक्स अप नहीं हुआ है वाइट और पिंक कलर में है अब हम इसे सर्फ करेंगे जिसमें सर्फ करना है वह बाउल ले ले और आप इसे निकाल ले तो फ्रेंड्स यह बहुत ही आसान था मैंने बहुत आसान तरीके से आपको बताया है कि आप वेड किस नई इजी और टेस्टी रेसिपी हम आपके लिए हमेशा लाते रहें धन्यवाद